नमस्कार सद्गुरू, आप हमें कहते हैं कि हमें जीवन के इस अंश को पुरी तरह से जानना चाहिए, हम शुरुवात कैसे करें और कहां से? बस एक बार पीछे घूमें, बस पीछे घूमें, बस पीछे घूमें, पीछे घूमें, देखिए आप सब देखिए उनकी टी-शेट पर क्या लिखाया है? ए, जी, आपको वहीं से शुरू करना है, ए, जेट से मत शुरू कीजिए, आपको ए से शुरू करना चाहिए, ए का मतलब है शुरू आप, है न? आपको शुरू कहां से करना चाहिए? क्या ये हिस्सों में होता है? आपको शुरू कहां से करना चाहिए हम ये बार-बार कहते रहे हैं आप सिर्फ वहीं से शुरू कर सकते हैं जहां आप हैं आप कहीं और से शुरू नहीं कर सकते कहीं से भी शुरू करने की कोशिश मत कीजिए शुरू करने के लिए कुछ है ही नहीं ये बहुत पहले ही शुरू हो चुका है, आप बस इसे तेज करने की कोशिश कर रहे हैं, आप इसे शुरू नहीं कर सकते, ये पहले से चल रहा है, विकास करने की आपकी लालसा शुरू हो चुकी है, है न, हो सकता है कि आप जादा पैसो के बारे में सोच रहे हों, लेकिन वो आपकी बस गलत फेहमी है, असल में आप थोड़े जादा होना चाहते हैं, यही आध्यात्मिक प्रक्रिया है, बटकी हुई है, पर एक आध्यात्मिक प्रक्रिया है, आप शक्तिशाली होना चाहते हैं, अमीर होना चाहते हैं, जानकार होना चाहते हैं, आप दूसरों का प्रे अगर आप कुछ भी अंजाने में करते हैं, तो आप गलतियां कर सकते हैं, हर कदम आपको भटका सकता है, है न? अगर आप, अब अगर मैं आपसे कहूं, बंद आखों से कार चला कर घर जाईए, इससे पहले कि आप पार्किंग से बहार आएं, आप काफी परशानी में होंगे, है न? तो अब कहीं से शुरू करने की कोशिश मत कीजिए, बस जादा से जादा सचेतन बनियें, जब आप जादा सचेतन होते जाते हैं, तब ये प्रक्रिय अपना मार्क स्वभाविक रूप से पालेगी, सचेतन होना, जागरुक होना, इसका क्या मतलब है? अगर आप जागरुक होने की कोशिश करते हैं, तो आप जागरुक नहीं हो सकते, लोग हमेशा दिमागी सतरक्ता को जागरुकता समझ लेते हैं, दिमागी सतरक्ता जीवन चलाने की आपकी काबलियत को बहतर बनाती है। आप दिमागी सतरक्ता से जीवन बहतर चला सकते हैं। लेकिन ये जागरुकता नहीं है। जागरुकता का मतलब है, अभी क्या आप यहाँ हैं इस वक्त? क्या आप जानते हैं कि आप यहाँ हैं, यही जाग रुखता है, आप जाग रुख हैं, इसी लिए आप जानते हैं कि आप यहाँ हैं, वरना आप नहीं जान पाते हैं, मान लिजे आप, तब आप नहीं जानेंगे कि आप यहाँ हैं, है न, अगर कोई, आप जान जाएंगे, कोई सोया है, कुछ चुबाओ तुरंद यही है फिलाल आपको चुबाने की जरुवत नहीं है फिर भी आप यही है तो मैं यह कह रहा हूं कि आपकी जागरुकता वैसे भी अलग-लग स्तरों में आ रही है क्या आपने गौर किया है कि दिन के अलग-लग समय पर आपकी जागरुकता का स्तर अलग-लग होता है तो इसे बढ़ाया जा सकता है जीवन चलाने के लिए जो जरूरी है वो कुदरती रूप से होता है बात जीवन चलाने की हो तब भी हर इंसान उसी हद तक सावधान नहीं होता अब आप सड़क पर गाड़ी चला रहे हैं हर कोई उसी हद तक सतर्क नहीं है ये जीवन चलाने की प्रक्रिया है गाड़ी चलाना लेकिन हर कोई उसी हद तक सावधान नहीं है तो जीवन चलाने के कामों में भी हर कोई उसी हद तक सतर्क नहीं है और उसे बढ़ाया जा सकता है अगर आप इस जागरुकता को लगातार बढ़ाते जाते हैं तो एक ऐसा मुकाम आएगा जहां इसका संबन जीवन चलाने से नहीं रह जाता ऐसी चीज जो आपके जीवन यापन के लिए जरूरी नहीं है वो भी आपकी जागरुकता में आ जाएगी जब वो चीज आपकी जागरुकता में आ जाती है जो जीवन चलाने के लिए जरूरी नहीं है तो निश्चित रूप से वो भौतिक से परेकायाम होगा तो जब वो आपके जीवन में जीता जाकता अनुभा बन जाता है आप बस जारी रहते हैं बड़ी सरलता से उन साथ दिनों में हम आपके साथ ये करते हैं हम धीरे धीरे आप में इस तरह उर्जा भढ़ते जाते हैं ताकि आप जादा से जादा जागरुख बन जाएं। अचानक 5-6 दिन बाद आप ऐसे होते हैं। उसके बाद अगर आप अपने अभ्यास जारी रखें, तो धीरे-धीरे ये हर दिन उपर उठेगी। वरना आप धीरे-धीरे एक बार फिर मन्द पढ़ जाएंगे। क्या आपने इस पर गौर किया है? जब आप अपने अभ्यास लगातार जारी रखते हैं, आपकी जागरुखता कैसी होती है? आप छोड़ देते हैं, तो वर्ल्टेज धीरे-धीरे नीचे आ जाता है। अगर वर्ल्टेज नीचे हुआ, तो लाइट धुंदली हो जाएगी। लाइट धुंदली हो तो आप बहुत कम चीज़े देख पाएंगे। अगर voltage वाकई उचा है, तो light वाकई में चमखीली हो जाती है, और आप हर चीज़ देखते हैं, यही जागरुकता है, तो आप अपनी जागरुकता पर या अपनी चेतना पर या अपने आध्यात्मिक विकास पर काम मत कीजे, आप अपनी voltage पर काम कीजे, आप अपनी ना, देखे, एक युवा दूसरे लोगों की अपेक्षा कहीं जादा उर्जावान होता है, लेकिन वो हमेशा मुश्किल में पढ़ जाता है, क्योंकि उसमें उर्जा है, लेकिन उसमें स्थिर्टा नहीं है, तो उर्जावान होना और स्थिर्टा कायम रखना, ये दो क्योंकि यज स्थिर्ण सथिर्टा नहीं हाँ